Good morning student, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल राइट टिक में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम ट्वेल्थ अकाउंटेंसी के कुछ एडमिशन ऑफ पार्टनर के कुछ ऐसे क्वेश्चन कराते हैं जिनमें न्यू ratio कैलकुलेट करना है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार है हमारे पास, X and Y are partner sharing profit in the ratio of two ratio one. Z is admitted with पाँच बटे ग्यारह शेयर विच ही टेक्स तीन बटे ग्यारह फ्रॉम एक्स एंड दो बटे ग्यारह from Y. Calculate the new profit sharing ratio. तो सबसे पहले हम लिख देंगे यहाँ कि हमने नया पार्टनर कौन बनाया है, जेड। तो यहाँ लिखेंगे जेड शेयर, जेड का हिस्सा कितना है पाँच बटे ग्यारह। Z acquired from X, Z X से कितना एक्वायर करता है तीन बटे ग्यारह। उसके बाद लिखेंगे Z acquired from Y, Y से कितना एक्वायर करता है दो बटे ग्यारह, एक्वायर्ड फ्रॉम वाई दो बटे ग्यारह। फिर हम लिखेंगे एक्स रिमेनिंग शेयर, यानी जेड को देने के बाद एक्स के कितना बचा, पुराना था उसका टू ratio वन में बांटते थे दोनों, तो पहला ratio था एक्स का दो बटे तीन माइनस तीन बटे ग्यारह। इसका अगर हम एलसीएम निकालेंगे तो तैंतीस आ जाएगा, थर्टी थ्री, ग्यारह दूनी बाईस, यानी तीन से काटेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस माइनस ग्यारह नौ, यानी कि इसका से ये बचेगा तेरह बटे तैंतीस। उसके बाद लिखेंगे वाई इज रिमेनिंग शेयर, और वाई का बचा हुआ हिस्सा कितना होगा एक बटे तीन माइनस दो बटे ग्यारह। इसी प्रकार उसका तैंतीस एलसीएम, तीन से काटेंगे तो ग्यारह, ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह छः, यानी यहाँ पर इसका आ जाएगा पाँच बटे तैंतीस। तो इनका न्यू ratio जो होगा वो इस प्रकार होगा, तेरह बटे तैंतीस ratio पाँच बटे तैंतीस, ये तो एक्स का और ये वाई का, और जेड का हमें पता है ये ratio पाँच बटे ग्यारह, तैंतीस एलसीएम ले लेंगे तो तेरह ratio पाँच ratio ग्यारह तिया तैंतीस और तीन पाँच पंद्रह, यानी कि जो हमारा आंसर आएगा तेरह ratio पाँच ratio पंद्रह, ये न्यू ratio होगा। और क्वेश्चन है एक हमारे पास ऐसा ही, A B C were partner in a firm sharing profit in that profit in 1 ratio 2 ratio 3. They admit D as a new partner for 1 6 share. D acquire his share 124 from A, 124 from B and 112 from C. Calculate the new profit sharing rate. तो इसी प्रकार पहले लिखेंगे ये ए से एक्वायर करता है एक बटे चौबीस, बी से एक्वायर करता है एक बटे चौबीस और सी से एक्वायर करता है एक बटे बारह। तो सीधा मैं आपको बताता हूँ, हम यहाँ लिखेंगे ए इज रिमेनिंग शेयर, A's remaining share इसको एक बटे चौबीस देने के बाद ए का कितना बचा? पहला कितना? एक बटे छः माइनस एक बटे चौबीस। एलसीएम आ गया चौबीस, छः चौक चौबीस माइनस एक यानी कि तीन बटे चौबीस बच गया। फिर लिखेंगे B's remaining share, B's remaining share B का कितना बच गया? एक बटे, उसका आएगा दो बटे छः माइनस एक बटे चौबीस, वही चौबीस एलसीएम, छः चौक चौबीस, चार दूनी आठ माइनस एक यानी इसका बच गया सात बटे चौबीस। और उसके बाद लिखेंगे सीज रिमेनिंग शेयर, यानी जब क्वेश्चन में इनके साथ फ्रॉम वर्ड लिखा हो तो ये सीधे घटा दिए जाते हैं उनके हिस्से में से, यानी कि तीन बटे छः माइनस एक बटे चौबीस, एक बटे चौबीस नहीं एक बटे बारह। एलसीएम इनका भी इक्वल रखने के लिए बारह ही ले लेते हैं, वैसे एलसीएम तो छः बारह आएगा लेकिन हम चौबीस ले लेते हैं। छः चौक चौबीस तो चार तिया बारह माइनस बारह दूनी चौबीस यानी कि दस बटे चौबीस। और डी का शेयर कितना है? एक बटे चौबीस तो एक्स से लिया प्लस सॉरी एक बटे चौबीस ए से लिया, एक बटे चौबीस बी से जमा एक बटे बारह किस से लिया? सी से। इनका एलसीएम आ जाएगा चौबीस, एक जमा एक जमा दो यानी कि चार बटे चौबीस। तो इनके न्यू ratio कितने आएंगे अब देखिए, ए का था तीन बटे चौबीस, बी का है सात बटे चौबीस, सी का है दस बटे चौबीस और डी का है चार बटे चौबीस। चौबीस हटा देंगे, ratio आ जाएगा three ratio seven ratio ten ratio four, ये इनका न्यू ratio होगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन और है six number, A and B are partner sharing profit in the ratio of three ratio two. They admit C into partnership giving him एक बटे दो शेयर, उसे आधा हिस्सा दे दिया जाएगा in profit which he acquire from A and B in the ratio of three ratio one. Calculate the new profit sharing ratio. देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, हम लिखेंगे जो नया पार्टनर बनाया सी शेयर, सी कितना लेगा एक बटे दो। फिर हम लिखेंगे C acquired from A, A से कितना लेगा अपने हिस्से का, विच ही एक्वायर अपने हिस्से का मतलब इस एक बटे दो का, which he acquire from A and B in the ratio three ratio one. A से कितना करेगा गुणा में तीन बटे तीन और एक का टोटल, ये तीन और एक का टोटल कितना चार, तीन बटे आठ। फिर हम लिखेंगे सी एक्वायर्ड फ्रॉम बी, और वो बी से कितना लेता है एक बटे दो का एक बटे चार यानी कि एक बटे आठ। अब हम लिखेंगे एज रिमेनिंग शेयर, A's remaining share कितना होगा? ए का पहला हिस्सा था ऊपर देखिए, ये था थ्री ratio टू में बांटते थे तीन बटे पाँच और दो बटे पाँच, इसका था तीन बटे पाँच माइनस तीन बटे आठ। एलसीएम आ गया आठ पाँच चालीस, तो आठ तिया चौबीस माइनस पाँच तिया पंद्रह, यानी कि नौ बटे चालीस। फिर लिखेंगे बीज रिमेनिंग शेयर दो बटे पाँच माइनस एक बटे पाँच, चालीस एलसीएम, आठ दूनी सोलह माइनस पाँच आठ चालीस, ये था पाँच आठ चालीस, तो आठ ते चौबीस, आठ पाँच चालीस, तो ये आएगा आठ पाँच चालीस, यहाँ पर पाँच आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच घटाने के बाद ग्यारह बटे चालीस। और सी का है ही कितना, एक बटे दो, ratio निकाल देंगे नौ बटे चालीस ratio ग्यारह बटे चालीस ratio एक बटे दो, चालीस इनका एलसीएम आ जाएगा, नौ ratio ग्यारह ratio बीस, इनका ratio आएगा nine ratio eleven ratio twenty. ये न्यू ratio के कुछ क्वेश्चन थे, इससे आगे के हर क्वेश्चन ये आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you. And Y are partner sharing profit and losses in the ratio of three ratio two. They admit Z as a new partner who gets one fifth share, यानी कि एक्स और वाई पार्टनर हैं जो तीन अनुपात दो के अनुपात में लाभों को बांटते हैं। उन्होंने जेड को नया पार्टनर बनाया जो एक बटे पाँच हिस्सा लेगा। Calculate, calculate new profit sharing ratio in each of the following cases. प्रत्येक निम्नलिखित केस में आप एक न्यू ratio कैलकुलेट करके बताइए। पहला केस लिखा है if Z acquire his share from X and Y in their profit sharing ratio. बहुत बार ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है, if Z acquire his share from X and Y in their profit sharing, वो अपना हिस्सा लेता है किसके पास से, यानी जेड को जो एक बटे पाँच लेना वो किससे लेगा, एक्स और वाई से, किस ratio में थ्री ratio टू उनका जो लाभ विभाजन अनुपात है। तो सबसे पहले एक नंबर केस हम सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे एक्स ratio वाई, उनका अनुपात कितना है जो पहले से है तीन ratio दो, और जेड शेयर, जेड का शेयर है एक बटे पाँच। उसके बाद हम लिखेंगे Z acquired from X, Z X से कितना लेगा अपना हिस्सा एक बटे पाँच, इसका उसके अनुपात में ratio में थ्री ratio टू, तो एक्स का कितना है तीन, यानी ये तीन बटे इनका टोटल तीन बटे पाँच, तो कितना आ जाएगा ऊपर तो तीन और नीचे पाँच पाँच पच्चीस। फिर हम लिखेंगे Z acquire from Y. Z Y से कितना एक्वायर करता है अपना हिस्सा एक बटे पाँच का, ये उसका हिस्सा दो, यानी कि उसका टू थ्री ratio टू है तो टू अपॉन फाइव, यानी कि आ जाएगा दो बटे पच्चीस। और उसके बाद हम लिखेंगे अब एक्स न्यू शेयर, एक्स का नया हिस्सा कितना आएगा, एक्स का नया हिस्सा कितना आएगा, जो उसका पहले हिस्सा था कितना, तीन बटे पाँच, उसका हिस्सा था ही तीन बटे पाँच, ये थ्री ratio टू में से कितना दे दिया उसने, तीन बटे पच्चीस दे दिया, किसको दे दिया, जेड को, तो पच्चीस यहाँ लिख देंगे एलसीएम, पाँच पाँच पच्चीस तो पाँच तिया पंद्रह माइनस तीन बराबर बारह बटे पच्चीस, वहां लिखेंगे Y is new share, Y का नया हिस्सा कितना है, वाई का यानी वाई का है दो बटे पाँच माइनस दो बटे पच्चीस, यानी कि दो बटे पच्चीस दे रहा है वो किसको, जेड को, इसने तीन बटे पच्चीस दिया, तीन बटे पच्चीस घटा दिया, ये दो बटे पच्चीस दे रहा है, दो पच्चीस घटा देंगे और ये पच्चीस एलसीएम आ जाएगा, पाँच पाँच पच्चीस तो पाँच दूनी दस माइनस दो यानी कि आठ बटे पच्चीस। और जो जेड का है वो आपको पता ही है, जेड का हिस्सा कितना है, जेड का हिस्सा है एक बटे पाँच, इनका ratio लिखेंगे बारह ratio बारह upon twenty five and eight upon twenty five and one upon five. अब इनका एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम आएगा ट्वेंटी फाइव, बारह ratio आठ ratio पाँच पाँच पच्चीस, यानी जो नया ratio आया बारह ratio आठ ratio पाँच। ये तो था केस नंबर फर्स्ट। अब मैं आपको दूसरा केस दिखाता हूं ऊपर, दूसरे केस में क्या लिखा है, दूसरे केस को पढ़िए। If he acquire three upon twelve from X, यानी तीन बटे बीस फ्रॉम एक्स एंड एक बटे बीस फ्रॉम वाई, वो तीन बटे बीस तो लेता है एक्स से और तीन बटे सॉरी तीन बटे बीस तो लेता है एक्स से और एक बटे बीस लेता है फ्रॉम। लेकिन जब फ्रॉम लिख रखा हो तो हम कभी भी ऐसे एक्वायर फ्रॉम नहीं लिखते, जब फ्रॉम लिखा होगा तो सीधा उनके ratio से घटता है। तो ना जैसे अब हम दो नंबर केस लिखते हैं, दो नंबर केस वैसे ही लिखेंगे, एक्स ratio वाई कितना है, एक्स ratio वाई है three ratio two, Z share, Z का हिस्सा कितना है एक बटे पाँच। अब देखिए अगर यहां लिखा होता ही एक्वायर तीन बटे बीस ऑफ his share, तो हम वो ऐसे गुणा करते जैसे इस लास्ट क्वेश्चन में किया, फ्रॉम लिखा है तो सीधा कैलकुलेट करेंगे, हम लिखेंगे जेड का हिस्सा, यानी कि अब हम सीधा लिखेंगे एक्स न्यू शेयर, एक्स का न्यू शेयर कितना? पहले इनका तीन बटे पाँच, पहले कितना था? तीन बटे पाँच, उसमें से घटा देंगे जो उसने तीन बटे बीस किसको दिया? जेड को, माइनस तीन बटे बीस, बीस एलसीएम आ जाएगा, बीस एलसीएम आ जाएगा, पाँच चौक बीस तो चार तिया बारह माइनस तीन यानी कि नौ बटे बीस। और हम लिखेंगे वाइज न्यू शेयर, वाई का नया हिस्सा कितना है? दो बटे पाँच माइनस एक बटे बीस, बीस एलसीएम आ जाएगा, पाँच चौक बीस, चार दूनी आठ माइनस एक यानी कि सात बटे बीस। और अब लिख लेंगे हम जेड को कितना मिला, देखिए जेड शेयर, जेड को कितना मिला? तीन बटे बीस तो किसने दिया? एक्स ने, जमा एक बटे बीस किसने दिया? वाई ने, दोनों को जोड़ लेंगे, ये बराबर हो नीचे के हर बराबर हो तो सीधा जोड़ देते हैं, चार बटे बीस यानी कि वही आ जाएगा एक बटे पाँच। इनका न्यू ratio, तो अब मैं इसको चार बटे बीस ही रखता हूँ क्योंकि चार बटे बीस किसे कहते हैं? एक बटे पाँच को, ये तो इसलिए करके बताया था। अब इनका न्यू ratio यहाँ लिख देंगे, ए का है नौ बटे बीस ratio बी का है सात बटे बीस ratio डी यानी कि एक्स का, वाई का और जेड का है चार बटे बीस। इनका ratio आ जाएगा nine ratio seven ratio four, ये था। अब देखिए case number three, if he acquire एक बटे दस फ्रॉम एक्स एंड एक बटे दस फ्रॉम वाई, एक बटे दस फ्रॉम एक्स एंड एक बटे दस फ्रॉम वाई, वैसे के वैसे सोल्व कर देंगे जैसे हमने लास्ट में अभी एक क्वेश्चन किया था आपके यहाँ। तो देखिए हम सबसे पहले लिखेंगे case number three, X ratio Y, X ratio Y है three ratio two, X ratio Y हमने लिख दिया थ्री ratio टू। अब हम लिखेंगे एक्स न्यू शेयर, एक्स का नया हिस्सा कितना है वैसे ही लिखेंगे जैसे था पहले, तीन बटे पाँच माइनस एक बटे दस, क्योंकि वो इससे कितना ले रहा है जेड एक बटे दस, एक बटे दस यानी कि एलसीएम लेंगे इनका दस, पाँच दूनी दस और दस, पाँच दूनी दस तो तीन दूनी छः यानी कि पाँच बटे दस। और ये उसके बाद लिखेंगे वाइज न्यू शेयर तीन बटे सॉरी दो बटे पाँच माइनस एक बटे दस, वो इससे भी कितना ले रहा है एक बटे दस, एक बटे दस ले रहा है तो कितना आ जाएगा दस एलसीएम, पाँच दूनी दस तो दो दूनी चार माइनस एक यानी कि तीन बटे दस। और अब लिखेंगे जेड शेयर, जेड का हिस्सा कितना, एक बटे दस इसने दिया प्लस एक बटे दस दूसरे ने दिया, जोड़ देंगे दो बटे बीस आ जाएगा, दो बटे बीस मतलब सॉरी दो बटे दस आ जाएगा, दो बटे दस बराबर एक बटे पाँच, उसको एक बटे पाँच ही कहते हैं। न्यू ratio निकाल देंगे, पाँच बटे दस ratio तीन बटे दस ratio एक बटे पाँच, दस LCM five ratio three ratio two, ये इसका आंसर होगा five ratio three ratio two. अब देखिए, अब नेक्स्ट केस आपको दिखाते हैं। केस नंबर चार में उसने क्या कहा है, if he acquire एक बटे दस फ्रॉम एक्स एंड तीन बटे बीस फ्रॉम वाई। ऐसा ही केस हमने केस नंबर दो बताया था, इसमें उल्टा लिख दिया, जिसमें से तीन बटे बीस घटाया था, इस केस में हमने जहाँ तीन बटे बीस घटाया था वहाँ एक बटे बीस घटा देंगे, और जहाँ एक बटे बीस घटाया था वहाँ तीन बटे बीस घटा देंगे। तो ये केस तो आप कर सकते हैं उसके, यानी कि केस नंबर चार हो गया इसके साथ ही, क्योंकि बिल्कुल ये का ये है, बस उल्टा लिखा है इनको। अब केस नंबर पांच है, if he acquire his share entirely from X. ये देखिए क्वेश्चन नंबर चार, इसकी चार नंबर केस में क्या लिखा है, एक्स और वाई का ratio है three ratio two, Z share, Z का शेयर है एक बटे पाँच, और उसके बाद लिखेंगे Z acquired from X, X से कितना एक्वायर करता है, एक बटे पाँच, एक बटे पाँच एक्स से एक्वायर करता था। हम लिखेंगे अब एक्स न्यू शेयर, एक्स का नया हिस्सा कितना है, उसका पहला हिस्सा तीन बटे पाँच माइनस एक बटे पाँच, जब ऐसे नीचे का समान हो तो सीधा जुड़ जाता है या घट जाता है तो आ जाएगा दो बटे पाँच। और उसके बाद अब वाई शेयर, वाइज ने तो उसको कुछ दिया ही नहीं, क्योंकि जेड ने तो सारा किससे लिया है, एक्स से, एक बटे पाँच का एक बटे पाँच यहाँ से ले लिया एक्स से, तो अब कितना कर देंगे उसका वही रहेगा दो बटे पाँच वाई का जो हिस्सा था, और भाई जेड का है कितना एक बटे पाँच, तो जो न्यू ratio आ जाएगा वो आ जाएगा दो बटे पाँच ratio दो बटे पाँच ratio एक बटे पाँच, यानी कि two ratio two ratio one. और उसके बाद देखिए नेक्स्ट केस है, if he acquire his share entirely from Y, अगर वो अपना सारा शेयर किससे लेता है, वाई से, तो इसमें तो हमने केवल किससे घटा दिया, एक्स से। हम जो अगला क्वेश्चन आप करें उसमें घटा देंगे किससे, इसको जो अपना पार्टनर है वाई से। इस क्वेश्चन को करके देखें और एक तीन नंबर केस आप खुद से करके देखें। कोई समस्या हो तो इस वीडियो में कमेंट करें। Thank you. उससे आगे हमारा क्वेश्चन है न्यू ratio का, A and B are partner in a firm sharing profit in the ratio of two ratio one. C join the firm, A surrender one fourth of his share in and B one fifth of his share in favour of C. Find the new profit sharing ratio. तो सबसे पहले हम लिखेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए A surrender in favour of C. C के फेवर में ए कितना सरेंडर करता है अपने हिस्से का, उसका खुद का हिस्सा कितना, टू ratio वन में बांटते हैं और भी तो उसका खुद का हिस्सा कितना है दो बटे तीन का एक बटे चार, ये लिखा ना ये सरेंडर एक बटे चार ऑफ his share. और फ्रॉम लिखा हो तो घटाते हैं, ऑफ लिखा हो तो का मतलब गुणा करते हैं। ये आ जाएगा दो बटे बारह। और फिर लिखेंगे B surrender in favour of C. B कितना सरेंडर करता है एक बटे तीन का, और ये उसका हिस्सा तीन, एक बटे तीन का एक बटे पाँच, यानी कि एक बटे पंद्रह। अब, अब देखिए ए ने अपने हिस्से में से सी को दिया दो बटे बारह और बी ने दिया एक बटे पंद्रह। ये देने के बाद उनका खुद का हिस्सा कितना बचेंगे, हम लिखेंगे A's remaining share, remaining share ये देने के बाद ए का खुद का हिस्सा था दो बटे तीन, उसमें से दे कितना दिया दो बटे बारह, घटा देंगे बारह एलसीएम तीन चौक बारह चार दूनी आठ और बारह एकम बारह दो, यानी उसका खुद का हिस्सा बच गया छह बटे बारह। और उसके बाद हम लिखेंगे बीज रिमेनिंग शेयर, बी का बचा हुआ हिस्सा कितना है, बी का है एक बटे तीन माइनस एक बटे पंद्रह, जो उसने उसको दे दिया एक बटे तीन उसका था, पंद्रह एलसीएम तीन पाँच पंद्रह माइनस एक यानी कि चार बटे पंद्रह। और सी का हिस्सा कितना है, ए ने दिया दो बटे बारह प्लस बी ने दिया एक बटे पंद्रह, दोनों का जोड़ कर लेंगे साठ एलसीएम बारह पाँच साठ तो पाँच दूनी दस जमा पंद्रह चौको साठ तो चार, यानी इसका आया चौदह बटे साठ। अब इनका न्यू ratio निकालेंगे, ये ये और ये, छः बटे बारह ratio चार बटे पंद्रह ratio चौदह बटे साठ, यही साठ एलसीएम बारह पाँच साठ तो पाँच छंग तीस ratio पंद्रह चौको साठ चार चौक सोलह ratio चौदह, यानी कि इसका हमारा ये ratio आएगा तेरह ratio सोलह ratio चौदह, दो से काट देंगे पंद्रह ratio आठ ratio सात। ये क्वेश्चन का इसका आंसर होगा पंद्रह ratio आठ ratio सात। उससे जो आगे का क्वेश्चन है वो देखिए, जो इसमें ऐसे क्वेश्चन होंगे वो हम आपके लिए छोड़ देंगे जो बिल्कुल ऐसे के ऐसे होंगे। X and Y are partner in a firm sharing profit and losses in the ratio of nine ratio six. X और वाई लाभों को बांटते हैं नौ अनुपात छह में। A new partner A new partner Z is admitted, एक नया पार्टनर जेड एडमिटेड किया। ए सरेंडर तीन बटे पंद्रह, तीन बटे पंद्रह share of his profit in favour of Z and Y छः बटे पंद्रह of his share in favour of Z. यानी कि ए अपने हिस्से का तीन, एक्स अपने हिस्से का तीन बटे पंद्रह और वाई अपने हिस्से का छः बटे पंद्रह। किसके फेवर में सरेंडर करता है? जैसा क्वेश्चन हमने अभी ये करवाया आठ नंबर, सेम ऐसा ही है बिल्कुल। इसमें एक बटे पाँच और एक बटे चार और एक बटे पाँच लिखा था, इसमें लिखा है तीन बटे पंद्रह और छः बटे पंद्रह। ऐसा का ऐसा क्वेश्चन है, ये आप खुद से करें। अगर आपको इसमें छोटी मोटी भी समस्या है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट करें, इसका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन दस, ये भी देखते हैं कैसा है। A B C are partner in a firm sharing profit and losses in the ratio four ratio three ratio three. They admitted D as a new partner. A surrender one fourth of his share in favour of D and B surrender one fifth of his share in favour of D और C surrender one sixth of his share of his share in favour of D. बस इसमें तीन पार्टनर है, उन जैसा ही है जो लास्ट करवा दिया, लेकिन ये मैं फिर भी कर रहा हूँ। हम यहाँ लिखेंगे A surrender in favour of C. A कितना सरेंडर करता है अपने हिस्से का, उसका खुद का हिस्सा यहाँ से देखिए चार और तीन सात और तीन दस, यानी चार बटे दस है उसका खुद का हिस्सा, चार बटे दस का एक बटे चार, यानी कि चार बटे चालीस सरेंडर करता है ए। फिर हम लिखेंगे B surrender in favour of C. B कितना करता है अपने हिस्से का, बी का हिस्सा है यहाँ से ही देखें तीन बटे दस का एक बटे पाँच, यानी तीन बटे पचास। और C surrender in favour of C कितना करता है अपने हिस्से, तीन बटे दस का एक बटे छः, यानी तीन बटे साठ। अब इनके उसी प्रकार बचे हुए इनके खुद के शेयर निकालेंगे। ये ये तो इनने अपने हिस्से से किसको दे दिया, डी को। तो हम लिखेंगे एज न्यू शेयर या एज रिमेनिंग शेयर। यहाँ मैं एज न्यू शेयर लिख रहा हूँ, लास्ट क्वेश्चन में हमने लिखा था एज रिमेनिंग शेयर। तो यहाँ उसका खुद का हिस्सा था चार बटे दस माइनस चार बटे चालीस, तो यहाँ चालीस एलसीएम ले लेंगे, चार चौक सोलह माइनस चार यानी कि बारह बटे चालीस, बारह बटे चालीस आ जाएगा। उसके बाद लिखेंगे बीज न्यू शेयर, बी का नया हिस्सा कितना आएगा, उसका खुद का हिस्सा था तीन बटे दस माइनस तीन बटे तीन बटे दस माइनस तीन बटे पचास, इसका पचास एलसीएम पाँच तिया पंद्रह माइनस तीन यानी कि बारह बटे पचास। उसके बाद लिखेंगे सीज न्यू शेयर, सी का नया हिस्सा कितना है तीन बटे सी का खुद का हिस्सा था तीन बटे दस माइनस तीन बटे साठ, साठ एलसीएम और छः तिया अठारह माइनस तीन यानी कि पंद्रह बटे साठ। और अब डी कितना आएगा, चार बटे चालीस प्लस तीन बटे पचास प्लस छः बटे सॉरी तीन बटे साठ। और इनका एलसीएम आया वही छः सौ, तो काटेंगे पंद्रह चौको साठ प्लस बारह तिया छत्तीस प्लस ये आएगा तीस, यानी कि तीस से तीस साठ, एक सौ, एक सौ छब्बीस बटे छः सौ आएगा। और उसके बाद अब हम इनका लिख देंगे जैसे बारह बटे चालीस ratio बारह बटे पचास ratio पंद्रह बटे साठ ratio एक सौ छब्बीस बटे छः सौ, और इसका छः सौ एलसीएम आ जाएगा। और छः सौ एलसीएम आ जाएगा तो अब आएगा इनका एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, उसके बाद एक सौ चौवालीस ratio एक सौ पचास ratio एक सौ छब्बीस। अब ये जहाँ तक आपसे कट पाते हैं वहाँ तक आप इनको काट के कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए पहले मैं दो से काट देता हूँ तो यहाँ आ जाएगा नब्बे, यहाँ आ जाएगा बहत्तर, यहाँ आ जाएगा पिचहत्तर और यहाँ आ जाएगा ये आपका तीन चौक बारह और तीन दूनी छः। और उसके बाद अब ये एक बार तीन से कटते हैं, तीन जीरो जीरो तीस, तीन से काटेंगे चौबीस, तीन से काटेंगे पच्चीस और तीन से काटेंगे तो तीन एकम तीन और तीन चौक बारह चौदह, यानी आपका ratio आएगा यहाँ पर thirty ratio twenty four ratio twenty five ratio forty. ये था, इसको पहले काटा दो से तो ये थोड़ा फिर से मिस्टेक होगी, दो से काटेंगे तो दो छिकी बारह और दो दूनी दो तीन अच्छे तिरसठ आएगा और तिरसठ को काटेंगे तो इक्कीस आएगा, यानी कि तीस ratio चौबीस ratio पच्चीस ratio इक्कीस इसका आंसर होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए आप, A B A and B are partner sharing profit and losses in the ratio of three ratio two. They admit X and Y as a new partner. A surrender one third of his share in favour of X and B surrender one fourth of his share in favour of Y. Calculate the new profit sharing ratio A, B, X and Y. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे ए बी का ओल्ड ratio कितना दे रखा है, three ratio two. A surrender one third of his share on favour of X, यहाँ लिखेंगे A surrender in favour of X. A X के फेवर में कितना सरेंडर करता है, तीन बटे पाँच उसका हिस्सा है। यहाँ से देखें तीन बटे पाँच का एक बटे तीन यानी तीन बटे पंद्रह। उसके बाद B surrender in favour of Y, वो वाई में कितना सरेंडर करता है, वाई के फेवर में सरेंडर करता है दो बटे पाँच का एक बटे चार, यानी दो बटे बीस, यानी कि ए दे रहा है एक्स को और बी दे रहा है वाई को। उसके बाद लिखेंगे एज रिमेनिंग शेयर, ए का बचा हुआ हिस्सा कितना है, उसका खुद का हिस्सा था तीन बटे पाँच माइनस तीन बटे पंद्रह, यानी पंद्रह एलसीएम, तो पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ माइनस तीन छः बटे पंद्रह। उसके बाद लिखेंगे B's remaining share, B's remaining share दो बटे पाँच माइनस दो बटे बीस, बीस एलसीएम, तो पाँच से इसको काट देंगे, पाँच चौक बीस, चार दूनी आठ माइनस दो यानी छः बटे बीस। और उसके बाद x का हिस्सा सिर्फ यही है तीन बटे पंद्रह, और y का हिस्सा जो इसने दिया b ने कितना दो बटे बीस, उसको x ने दिया था, a को x को दिया a ने और y को दिया b ने तीन बटे पंद्रह। और अब इन चारों का ratio लिख देंगे हम, छः बटे पंद्रह ratio छः बटे बीस ratio तीन बटे पंद्रह ratio दो बटे बीस, और इनका एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी, और सिक्सटी से काट दे पंद्रह चौकू साठ तो चार छः की चौबीस, बीस तिया साठ तो छः तिया अठारह, पंद्रह सौ को साठ तो चार तिया बारह, और बीस तिया साठ तो तीन दूनी छः। अब इसको छः से काट देते हैं, छः चौक चौबीस ratio छः तिया अठारह ratio छः दूनी बारह ratio एक, चार ratio तीन ratio दो ratio एक इसका होगा आंसर। एक क्वेश्चन और है हमारे पास न्यू ratio का, फिर अगली वीडियो में हम सेक्रीफाइस ratio के करवाएंगे। P and Q share profit in three ratio two, they admit R and S with one fourth and one fifth share respectively, calculate the new profit sharing ratio. ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ लिखेंगे let total profit, total profit एक, हम लिखेंगे आर शेयर कितना है एक बटे चार, और एस शेयर, एस का हिस्सा भी कितना है एक बटे पाँच, रिमेनिंग शेयर टोटल एक था, एक में से एक बटे चार आर को दे दिया और एक बटे पाँच एस को दे दिया, इनका एलसीएम लेके निकाल देंगे, चार और पाँच का एलसीएम आया बीस, तो यहाँ तो पहले एक से भाग देंगे तो बीस माइनस चार पाँचे बीस माइनस पाँच चौक बीस, तो यानी माइनस के नौ घटा देंगे, ग्यारह बटे बीस बच गए कुल मिला के हमारे पास, ग्यारह बटे बीस बच गए। उसमें लिखेंगे अब P's new share, पी का नया हिस्सा कितना है? वो ग्यारह बटे बीस में लेगा। कितना? तीन बटे अनुपात दो में बांटेंगे पी और क्या हो किसको? ग्यारह बटे बीस को। तो गुणा में तीन बटे में पाँच, यानी तैंतीस बटे साठ। और उसके बाद क्यूज न्यू शेयर, क्यू का नया हिस्सा कितना आएगा? ग्यारह बटे बीस का दो बटे पाँच, यानी कि सॉरी ये भाई दो बट बीस की और पाँच की गुणा हंड्रेड आएगी, गलती से साठ लिख दी। उसके बाद बाईस बटे हंड्रेड। अब इनका ratio निकाल देंगे। पी का कितना है? तैंतीस बटे हंड्रेड। क्यू का कितना है? Twenty two upon hundred. A का कित, आर का कितना है? एक बटे चार। और बी का कितना है? एक, एस का कितना है? एक बटे पाँच। हंड्रेड एलसीएम आ गया। तैंतीस ratio बाईस ratio चार से काटेंगे तो पच्चीस ratio बीस। तो इसका जो हमारा आंसर आएगा तैंतीस ratio बाईस ratio पच्चीस ratio बीस, ये आंसर होगा। इससे अगली वीडियो में हम सेक्रीफाइस ratio के क्वेश्चन कराएंगे। अगर इनसे आपको थोड़ा बहुत भी बेनिफिट होता है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.